प्रण लिया था कि मैं जब तक ऑफिसर नहीं बनूँगा मैं घर नहीं जाऊँगा।
देखिए कितनी बड़ी बात है, मतलब एक किसी इंडिविजुअल पर्सन के लिए कि घर पटना से 200 किलोमीटर है। ये चाहते तो हर वीकेंड में जा सकते थे, बट इन्होंने जब से तैयारी शुरू की ये बता रहे हैं कि घर ही नहीं गए। किसी का कुछ ऐसा कमेंट था कि अरे कहाँ जा रहे हो भाई, बीटेक तो कर लिया, नौकरी लो और अपना सेट हो, और कहाँ यूपीएससी BPSC में जा रहे हो, नहीं होगा, एक लंबा टाइम लग जाएगा, ऐसा कुछ क्या किसी का इनपुट आया था क्या?
तो जब भी मैं अपने लाइफ में लो फील किया हूँ, बहुत यूपीएससी का मैं प्रीलिम्स दिया था तो उसमें मैं प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ था, तो बहुत लगा था कि पहली बार फेल्योर का सामना मुझे करना पड़ा था लाइफ में। प्रीलिम्स के लिए सर बेसिक सोर्स जो होता है एनसीईआरटी बुक को मैं पढ़ता था, और करंट अफेयर्स के लिए उत्कर्ष क्लासेस का मुझे बहुत सपोर्ट मिला है।
अच्छा, एनसीईआरटी।
कुमार गौरव सर का मैं एक भी क्लास आज तक मिस नहीं किया हूँ सुबह।
तो कैसा जब वो बताया हो कि रिजल्ट आ गया है, मतलब घर पे कितने देर बाद बताए थे आप?
मैं खुशकिस्मत हूँ कि मेरे साथ मेरे बड़े भैया रहे और मुझे मेरे मम्मी और पापा ऐसा इंसान मिले जो कि हमेशा मुझे मोरल सपोर्ट देते रहे, कभी किसी भी सिचुएशन में हमको लो फील करने के लिए नहीं दी थी।
हेलो नमस्ते प्रणाम, मैं आशीष सिन्हा आपका BPSC Utkarsh के टॉपर्स टॉक सीरीज में स्वागत करता हूं। अभी तक जितने लोगों से मैंने आपको मिलाया है, जिनकी भी Success Story ली है, सारे के कहानी नो डाउट बहुत ही लाजवाब। इनमें से ही एक और मतलब टॉपर्स में एक और जो, अ, जिनसे आज हम मिलाने जा रहे हैं, ठीक है, उनकी कहानी और भी बहुत ज़्यादा लाजवाब है, ठीक है। जब आप उनसे मिलोगे, जब आप उनको सुनोगे तो मतलब कहते हैं ना, मतलब फाड़ के रखे हैं, फोड़ दिए हैं, फायर है ये, ठीक है। तो हम समझ सकते हैं एक्साइटमेंट आप लोगों में आ गया होगा कि कौन है, क्या नाम है, है ना। तो मैं बिना आप लोगों का ज़्यादा वक्त लिए मैं, अ, सुमित सर को बुलाऊंगा, जिन्होंने BPSC में 458 रैंक सिक्योर किए हैं। अ, सर प्लीज़ welcome. Sir सफलता के लिए उत्कर्ष परिवार की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं sir.
Thank you thank you sir,
Sir please.
thank you sir.
A, sir पहले तो जानना चाहेंगे कैसा लग रहा है आपको?
बहुत खुशी हो रही है, सक्सेस बहुत दिन बाद सक्सेस मिला, बहुत मेहनत करने के बाद, इसलिए बहुत अच्छा फील हो रहा है।
हाँ। जी, ओके। हाँ ये तो है सर। अ, सर जो अभ्यर्थी देख रहे हैं ना, हम चाहेंगे आप उसके बारे में थोड़ा ब्रीफ में अपने बारे में बताएं, मतलब, आ, नाम क्या है, कहाँ से हैं सर आप, है ना, एकेडमिक कैसा रहा है, तो थोड़ा ये ब्रीफ में सर एक बार बताएं।
मेरा नाम सुमित कुमार सुमन है, मैं सहरसा ज़िले का निवासी हूँ। मैंने अपना class tenth Advait mission high school से किया है। उसके बाद मैंने intermediate Saint Michael high school से किया है। उसके बाद मैंने अपना graduation BTech degree Cochin university से किया, 2020 में मैं पास आउट हुआ। उसके बाद मैं सिविल सर्विस परीक्षा का तैयारी करना स्टार्ट कर दिया था। ये मेरा BPSC में प्रथम प्रयास था। उसमें मैंने चार सौ अड़तालीस रैंक, चार सौ उनचास रैंक ला के सब डिविजनल वेलफेयर ऑफिसर के पद पे को पद को प्राप्त किया हूँ।
देखिए सर, फर्स्ट अटेम्प्ट में BPSC फोड़े हैं, ये बहुत बड़ी बात है अपने में, फर्स्ट अटेम्प्ट में BPSC क्रैक करना। अ, सर रिजल्ट आया था, ठीक है, आने वाला था ऐसा जो भी समझे, तो क्या आप रिलैक्स थे रिजल्ट को लेकर, अ, या मन में कुछ चल रहा था, कैसा था मतलब रिजल्ट को लेकर आप कितने सर, अ, मतलब श्योर थे आप?
BPSC और यूपीएससी जैसे एग्जाम में ये श्योर कहना कि रिजल्ट हो ही जाएगा थोड़ा गलत होगा।
जी, थोड़ा गलत होगा।
जिसमें रिजल्ट आने वाला था, चेयरमैन सर ने पहले ही ट्वीट कर दिया था, तो ये हाँ, तो बहुत एक बहुत ही अंदर से एक डर का माहौल था कि क्या होगा नहीं होगा।
हाँ, उनका आता है सर ट्वीट तो पहले ही आ जाता है। हाँ।
एग्जाम अच्छा गया था मेंस का, लेकिन फिर भी एक डर रहता है कि क्या मेरा नाम उस पीडीएफ में आ पाएगा कि नहीं आ पाएगा।
अच्छा। जी। हाँ।
लेकिन रिजल्ट आने के बाद जैसे ही मेरा नाम उस पीडीएफ में आया तब एक रिलैक्स रिलैक्स सा फील आया।
अलग लेवल का खुशी होगा।
अब रहा कि चलो कुछ अच्छा हुआ है ज़िंदगी में।
जी। अ, तो जब रिजल्ट आया सर, हम जानना चाहेंगे आप कहाँ थे, दोस्तों के बीच में थे, फैमिली के बीच में थे, ये रिजल्ट आपका आप खुद देखे या डर के वजह से किसी और को बोल दिया, भाई को, पेरेंट्स को या किसी दोस्त को कि भाई मेरा रिजल्ट देख के बता दो, ऐसा कुछ रहा क्या?
मेरा इस BPSC एग्जाम का तीनों रिजल्ट को सबसे पहले हम खुद नहीं देखे थे।
हाँ।
मेरे बड़े भैया हैं, उसने मेरा पीटी रिजल्ट, मेंस रिजल्ट और फाइनल रिजल्ट भी मैंने उन्हीं को देखने दिया।
अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा।
मुझमें उतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि पीडीएफ खोल के उस रिजल्ट को देख देख पाता, इसलिए मेरे बड़े भैया मेरे साथ ही रहते हैं।
<laughs> हाँ, हाँ। हाँ। जी।
उन्हें उन्होंने मेरा रिजल्ट देखा तब उन्होंने बोला कि हाँ अब तुम्हारा सिलेक्शन हो गया, अब तुम खुश हो जाओ, अब उतना स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है।
हम्म। हाँ। देखिए कितनी बड़ी बात है सर का रिजल्ट जो भी रहा, प्री का, मेंस का, फाइनल का, इनके सारे रिजल्ट बड़े, अ, भैया ने देखे हैं, ठीक है। मतलब एक होता है डर का माहौल कि पता नहीं होगा नहीं होगा, ये फिर नाम नहीं होता है तो बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट होता है। तो इनके जो रिजल्ट है भैया ही देखे। तो जब भैया बताया सर तो कैसा लगा आपको?
भैया बताए तो बहुत खुशी हुआ। भैया तो पहले उठ के हमको गले लगा लिए, बोले कि छोटे तुम्हारा मेहनत कामयाब हुआ, अब तुम्हारा रिजल्ट हो गया है, अब अब तुम खुश होना शुरू कर दो, अब तुमको रिलैक्स होना रिलैक्स होना चाहिए, अब कुछ स्ट्रेस नहीं लेना, अब घर वगैरह जाओ, बहुत दिन से घर भी नहीं गया था इसीलिए बहुत अच्छा।
हैं। हम्म, हम्म, हम्म। हैं। जी। हैं। हैं, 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 अच्छा, अच्छा। घर, घर नहीं गए थे सर?
जी नहीं, मैं घर नहीं गया हूँ।
कित-, कितने साल से सर?
मैं दो ढाई साल से घर नहीं गया था। कोविड के बाद मैं जब से पटना आया हूँ उसके बाद मैं घर नहीं गया हूँ।
अच्छा। हाँ। आपका घर सर सहरसा है, करेक्ट?
जी सर।
सहरसा यहाँ से कितना किलोमीटर है सर पटना से?
पटना से सहरसा 200 किलोमीटर के आसपास है सर।
200 किलोमीटर है, लेकिन आप ढाई साल से नहीं घर गए।
सर मेरा घर नहीं जाने का कारण था, मैं एक प्रण लिया था कि मैं जब तक ऑफिसर नहीं बनूंगा मैं घर नहीं जाऊंगा।
हाँ। देखिए कितनी बड़ी बात है, मतलब एक किसी इंडिविजुअल पर्सन के लिए कि घर पटना से 200 किलोमीटर है। ये चाहते तो हर वीकेंड में जा सकते थे, बट इन्होंने जब से तैयारी शुरू की ये बता रहे हैं कि घर ही नहीं गए दो ढाई साल से।
मतलब फिर पेरेंट्स से मुलाकात कैसे हुई सर? मतलब
पेरेंट्स से मेरे मेरे पापा जी डिफेंस में हैं, वो छुट्टी में आते थे तो कभी कभी मिल लेते थे।
अच्छा। पटना में।
हाँ, वरना मोबाइल पे वीडियो कॉल से बात मम्मी से और पापा से हो जाया करती थी।
हाँ हाँ। तो देखिए वीडियो कॉल पे पेरेंट्स से बात हो रही थी फैमिली से, लेकिन ये सर दो ढाई साल से घर नहीं गए। मतलब इनका समर्पण आप समझ सकते हैं, देख सकते हैं कि कितना समर्पित थे ये अपने गोल को लेकर, कितने फोकस्ड थे कि तैयारी कर रहे हैं तो दो ढाई साल से घर ही नहीं गए। ठीक है। अ, सर एकेडमिक की बात करें तो एकेडमिक में मतलब सर आपका कैसा परफॉर्मेंस रहा है एकेडमिक में? अ, क्या परफॉर्मेंस रहता था पहले?
एकेडमिकली सर मैं शुरू से ही अच्छा परफॉर्म किया हूँ। क्लास टेंथ में मुझे टेन सी जी पी आया था।
अच्छा। अच्छा।
उसके बाद ट्वेल्थ क्लास में मैं सी बी एस ई से मैंने पास किया, ninety four ninety four percent marks आया था।
अच्छा। बहुत बढ़िया सर।
उसके बाद मेरा ग्रेजुएशन कोचिंग कोचिंग यूनिवर्सिटी से हुआ है।
हम्म।
बीटेक डिग्री मैंने सेफ्टी एंड फायर इंजीनियरिंग से किया, वहाँ भी मुझे मुझे ओवरऑल eight point nine eight C G P आया था।
अच्छा। हाँ हाँ।
एकेडमिकली मैं शुरुआत से ही अच्छा हूँ।
देखिए ये बहुत बड़ी मोटिवेशन है सर का, मतलब हार्ड वर्क है ना, मतलब स्टार्टिंग से था, जब से ये पढ़ाई कर रहे हैं तब से इनका हार्ड वर्क बना हुआ है। जैसा आप परफॉर्मेंस देख सकते हैं टेंथ में, ट्वेल्थ में, आपका ये ग्रेजुएशन में, है ना, और उसके बाद BPSC में जब आए। सर BPSC का तैयारी कब शुरू किया आप?
सर BPSC का तैयारी मैं जब फाइनल ईयर में था सर, उसके बाद मैं यूपीएससी और BPSC का तैयारी साथ शुरू किया था।
हाँ। अच्छा।
जी सर।
BPSC यूपीएससी का तैयारी साथ किया था।
जी सर।
तो फिर यूपीएससी का आप पहले दिए थे क्या?
यूपीएससी में जी सर, मैं एक दो अटेम्प्ट दिया हूँ, तो प्रीलिम्स में एक दो मार्क्स से यूपीएससी का प्रीलिम्स में छूट गया था, इसीलिए मैंने साथ साथ सोचा BPSC को भी सिलेबस ऑलमोस्ट सेम ही है, थोड़ा बहुत बिहार स्पेसिफिक BPSC में पढ़ना पड़ता है, उसको पढ़ के सर मैं BPSC का एग्जाम दिया हूँ।
हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, तो ये BPSC में मतलब पहला अटेम्प्ट था, पहला बार ट्राई किए, पहला बार में BPSC फोड़ दिए, निकाल ली, है ना सर?
जी सर।
तो ये BPSC हो या यूपीएससी हो, जो भी आप तैयारी उस टाइम कर रहे थे सर, इसका मोटिवेशन क्या कैसे मिला था? कुछ ऐसा कोई वाकया हो गया था कि नहीं हमको सिविल सर्विस में जाना है, जनता के बीच में रहना है, जनता का सेवा करना है, ऐसा कुछ ख्याल था पहले से बना हुआ था, या कोई इंस्पिरेशन रहे हो आपके, कुछ ऐसा कोई वाकया हुआ हो सर आपके साथ?
सिविल सिविल सर्विस में आने का ख्याल मेरा पहले से नहीं था। आम बच्चे की तरह मैंने जब ट्वेल्थ पास किया था तो कॉलेज में जाके भी इंजीनियरिंग करने के बाद एक अच्छा जॉब लेके सेट, वेल सेटल होने का प्लान था मेरा।
हम्म, अच्छा।
लेकिन जब मैं थर्ड ईयर में था तो मेरे कॉलेज में एक सिविल सर्विस का एक सेमिनार अरेंज किया गया था।
अच्छा।
जी, उसके बाद वहाँ उस सेमिनार को मैं अटेंड किया था, तो वहाँ पे भी ये चीज़ बताया गया था कि क्या क्या अपॉर्चुनिटी है सिविल सर्विस में जा, सिविल सेवा में जाने के बाद।
जी। हाँ। हाँ।
उसके बाद मैंने इंटर्नशिप के टाइम में भी जब मैं इंटर्नशिप करने गया तो मुझे वो कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट जॉब मुझे ऐसा लगा कि, कि मैं इसमें खुद को जस्टिस नहीं कर पाऊंगा, मोनोटोनिसिटी थोड़ा सा आ जाता था, इसलिए मैंने सिविल सर्विस का तैयारी करना शुरू कर दिया था।
अच्छा। अच्छा, तो मतलब बीटेक के बाद आप प्लेसमेंट भी हो गई थी आपकी?
जी नहीं सर, मैं प्लेसमेंट में बैठा ही नहीं था।
बैठा नहीं थे, मतलब वो सेमिनार के बाद आप सोच लिए थे कि नहीं अब जाना है सिविल सर्विस, सिविल सर्विस का तैयारी करना है, सिविल सर्वेंट बनना है, ऐसा ही मतलब माइंड सेट हो गया था।
जी सर। जी सर।
अच्छा आ, सर प्रीलिम्स की तैयारी स्टार्ट की आप, तो आप प्रीलिम्स के लिए आप आ, क्या सोर्सेज लेके बैठे थे कि मतलब मतलब चूंकि वो सर पूरा नया था, है ना, क्योंकि आपका पहले से भी कुछ माइंडसेट नहीं था। अक्सर ऐसा होता है कि लोगों का माइंडसेट नहीं रहता, बट एक टाइम के बाद, एक वक्त के बाद लोग प्लान कर लेते हैं कि अच्छा यूपीएससी करना है, BPSC करना है। उस वक्त कितनों का बहुत वक्त लग जाता है, आपका तो सर फर्स्ट अटेम्प्ट में निकल गया।
जी।
तो ये तो सर हम जरूर आपसे जानना चाहेंगे और अभ्यर्थी भी जानना चाहेंगे जो अभी चैनल के माध्यम से देख रहे हैं, प्रिपरेशन भी कर रहे हैं, कि सर क्या सोर्सेज क्या रहा। पहले सर प्रीलिम्स का बताएं, सोर्सेज क्या रहा सर?
प्रीलिम्स के लिए सर बेसिक सोर्स जो होता है एनसीईआरटी बुक को मैं पढ़ता था, और करंट अफेयर्स के लिए उत्कर्ष क्लासेस का मुझे बहुत सपोर्ट मिला है।
अच्छा, एनसीईआरटी।
कुमार गौरव सर का मैं एक भी क्लास आज तक मिस नहीं किया हूँ सुबह।
अच्छा, मतलब उनका तो अभी तेरह सौ एपिसोड पूरा हो गया, तो मान हाँ।
जी। जब से मैं प्रिपरेशन स्टार्ट किया हूँ उनका एक एपिसोड कोई भी मिस नहीं किया हूँ।
हाँ हाँ हाँ।
वो मुझे करंट अफेयर्स के लिए सारा टेंशन ही कुमार गौरव सर का क्लास खत्म करता है।
अच्छा,
और मेंस के टाइम में मैं न्यूज़पेपर वगैरह भी पढ़ता था ताकि आंसर राइटिंग की में हमको हेल्प मिल सके।
तो उनका क्या वो लाइव क्लास सुबह में देखते थे?
जी सर, सुबह उठ के मैं सबसे सबसे पहला काम मेरा वही होता था सर, सर का लाइव क्लास अटेंड करना।
छः बजे। हाँ। हाँ।
उसके बाद सर का उस उस लाइव क्लास से नोट्स बना लेते थे, उसको एग्जाम, वो सबसे बेहतरीन सोर्स है प्रीलिम्स निकालने का करंट अफेयर्स के लिए।
हाँ। अच्छा। हाँ। अच्छा, तो मतलब एक चीज़ तो ये भी है सर, मतलब बहुत लोगों से भी सुने हैं, बहुत लोगों से भी आ, मतलब पूछे हैं ये चीज़, तो मतलब जो लड़का सुबह में यूट्यूब खोल रहा है तो वो कुमार गौरव सर का क्लास देखने के लिए खोल रहा है, ये तो मतलब अब तो श्योर हो गया है, है ना?
जी सर।
तो आ, सर आ, मतलब करंट अफेयर का चलिए पोर्शन क्लियर हो गया, और जैसे और सारे सब्जेक्ट के लिए फिर क्या किए थे सर?
सर स्टैटिक पोर्शन के लिए सब्जेक्ट वाइज अब अलग अलग एक सोर्स है।
हम्म।
जैसे शुरुआत में एनसीईआरटी बुक को मैं सब स्टडी किया था, उसके बाद हर हर सब्जेक्ट के लिए एक स्पेसिफिक, जैसे पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत बुक है, हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम बुक बुक है, और इकोनॉमिक्स पोर्शन के लिए सर मैं मृणाल सर का नोट्स, जी मृणाल सर का नोट्स पढ़ते थे।
जी। हाँ। हाँ। अच्छा, मृणाल सर, हाँ हाँ, एकदम
इन्वायरमेंटल के लिए मैं यूट्यूब से ही अपना सेल्फ नोट्स बना के पढ़ता था।
यूट्यूब से ही।
जी सर।
तो सर यूट्यूब पे आप इतना एंगेज हैं, क्या सोशल मीडिया पे भी सेम इतना आपका एंगेजमेंट रहता था? सोशल मीडिया पे थे या फिर नहीं थे सर उस पर?
सर सोशल मीडिया में सर मैं सिर्फ एक ही सोशल मीडिया चलाता था, टेलीग्राम। उस पर मुझे सब अपडेट अपडेट जितना भी क्लास व्लास का नोट्स वगैरह मिल जाता था।
अच्छा। हाँ। अच्छा, देखिए मतलब अपनी तैयारी के दौरान सुमित सर पूरा सोशल मीडिया से भी डिस्कनेक्ट थे, कोई सोशल मीडिया यूज नहीं कर रहे थे, ये सिर्फ टेलीग्राम पे थे, वो भी नोट्स के लिए, है ना? तो ये प्रिपरेशन के दौरान मतलब डिस्ट्रैक्शन से हमको लगता है दूर रहना चाहिए, है ना?
जी सर, बहुत जरूरी है।
डिस्ट्रैक्ट जो आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहा है उस चीज़ से आप कट जाइए। एक एग्जांपल तो ये आपका ये हो गया, एग्जांपल सर पहले ही बता दिए कि दो ढाई ढाई साल से घर ही नहीं गया था सर। तो जितनी सारी डिस्ट्रैक्शन थी जो आ, सर जिससे डिस्ट्रैक्ट हो सकते थे, उन सब चीज़ को खुद से दूर रखा, है ना?
जी सर।
आ, सर मतलब जब आप आए सिविल सर्विस के प्रिपरेशन के दौरान, तो किसी का कुछ ऐसा कमेंट था कि अरे कहाँ जा रहे हो भाई, बीटेक तो कर लिया, नौकरी लो और अपना सेट हो, और कहाँ यूपीएससी BPSC में जा रहे हो, नहीं होगा, एक लंबा टाइम लग जाएगा, ऐसा कुछ क्या किसी का इनपुट आया था क्या?
सर कॉलेज के समय में मेरे सारे जो फ्रेंड थे सबका प्लेसमेंट हो गया था।
हाँ हाँ हाँ।
लेकिन जैसे ही मैं अपने पापा को इस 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 फील्ड में हम मैं लकी हूँ कि सर मेरे पापा मेरे बहुत सपोर्टिव हैं।
हाँ। अच्छा।
उन्होंने कहा बेटा अगर आपको प्रिपरेशन करना है तो हम आपके साथ हैं, आप प्रिपेयर कीजिए, अभी आप बहुत यंग हैं, आपके पास बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है, आप प्रिपेयर कीजिए, आपका हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
और जब भी मैं अपने लाइफ में लो फील किया हूँ, बहुत यूपीएससी का मैं प्रीलिम्स दिया था तो उसमें मैं प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ था, तो बहुत लगा था कि पहली बार फेल्योर का सामना मुझे करना पड़ा था लाइफ में कि यूपीएससी का प्रीलिम्स क्लियर नहीं हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो एक समय इतना बहुत लो फील करा था, उस टाइम मेरे पापा मिले तो नहीं थे उस टाइम फिजिकली, लेकिन फ़ोन पे मुझे डेली मोटिवेट करते थे कि ये क्या, ये आदमी सब पाँच पाँच छः छः अटैम्प्ट में निकालता है, तुम तुम तो तुम्हारा तो अभी पहला अटैम्प्ट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस चीज़ को लेकर मेरे पिताजी बहुत सपोर्टिव थे और मैं ज़्यादा कांटेक्ट में किसी दूसरे से कांटेक्ट नहीं रखता था ताकि हमको कोई अपने आसपास में निगेटिव निगेटिव इंसान को आने के लिए नहीं देता।
हम्म।
इस इसलिए मैं, क्योंकि मेरे साथ मेरे भैया रहते थे तो मेरे भैया भी मेरे बहुत सपोर्ट करते थे हमेशा, तो मुझे और किसी का मत और किसी के के कांटेक्ट रहने का जरूरत ही नहीं पड़ता था।
हम्म। जी। काम। हम्म हम्म हम्म। देखिए, एक तैयारी के दौरान परिवार एक कैसे पिलर की तरह काम करते हैं और पिता का सपोर्ट है ना, हालांकि फैमिली में सारे मेंबर्स का सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन ये पिता का सपोर्ट, ये मोरल सपोर्ट है ना, जो सपोर्ट था कि एक मोरल सपोर्ट पिता के तरफ से जो इनको मिला है कि नहीं करो, है ना, लोग तो बहुत टाइम ले लेते हैं, तुम बहुत यंग हो, इस तरह का एक कहानी, एक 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 मोरल सपोर्ट मतलब देना ये बहुत बड़ी बात है, है ना। तो मैं सारे पिता को बोलूँगा कि ये मोरल सपोर्ट अपने बच्चों के लिए आप जरूर रखें, है ना सर?
जी सर।
अ, सर प्रीलिम्स के लिए अगर बात करें हम तो अ, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होता है, मतलब नोट्स नोट्स बनाना चाहिए उसके लिए,
जी सर, प्रीलिम्स के लिए आप स्टिकी नोट, छोटा शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं। अब पढ़ाई करने के बाद सबसे मेन चीज़ है मॉक टेस्ट देना।
शॉर्ट नोट्स बना, मॉक।
जितना ज़्यादा आप मॉक टेस्ट देते हैं आपका कॉन्फिडेंस उतना बढ़ता है और एग्जाम में वो सिली मिस्टेक आप करने से है ना खत्म होता है, जैसे जितना ज़्यादा मॉक टेस्ट देंगे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो सर मैं प्रीलिम्स के लिए बहुत सारा मॉक टेस्ट दिया हूँ।
हम्म।
उत्कर्ष भी फ्री फ्री मॉक टेस्ट वगैरह ऑर्गेनाइज ऑनलाइन करता है तो मैं उसे भी अटेम्प्ट करता था।
हम्म, हाँ, अच्छा।
जी सर, जितना भी कोचिंग इंस्टीट्यूट मॉक टेस्ट ऑर्गेनाइज करता था वैसे तो मैं कहीं पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लिया था।
हाँ। हम्म, अच्छा।
जी सर, क्योंकि आजकल सारा चीज़ ऑनलाइन फ्री में अवेलेबल मिल जाता है, तो मैं उसे ही प्रिंट आउट निकलवा के अपने घर रूम में बैठ के टाइम टाइम के अनुसार मॉक टेस्ट देता था और कहीं कोई कोचिंग फ्री वगैरह मॉक टेस्ट ऑर्गेनाइज करता तो वहाँ जाके अटेम्प्ट कर लेता था उसको।
हाँ, अवेलेबल मिल जा रहा है, हाँ। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
प्रीलिम्स के लिए सबसे बड़ा यह है कि पढ़ाई करने के बाद आप जितना ज़्यादा मॉक टेस्ट देंगे वो आपके लिए फ़ायदा होगा।
अब तो सर, अब पहले तो मतलब उस सवाल से पहले हम एक चीज़ आपसे ये पूछना चाहेंगे कि ये जो बदलता पैटर्न है, जो पैटर्न बदल रहा है लास्ट टू ईयर से हम लोग देख रहे हैं, ठीक है, मेंस में भी बदला है, प्रीलिम्स में तो लास्ट ईयर बदला 68 में, फिर 69 में भी बदल गया, जैसे 1.4, 68 में था निगेटिव मार्किंग, 69 में वन बाई थ्री हो गया।
जी सर।
तो मतलब इसमें मॉक टेस्ट बहुत, इसका क्या रोल है मॉक टेस्ट का, उसमें है रोल या फिर उसको वो जो निगेटिव मार्किंग है उस पर कंट्रोल करने के लिए अभ्यर्थी क्या करे, इसमें क्या राय है सर आपका?
सर सबसे सबसे बड़ी बात यह है कि अब वो पुराना जो स्टैटिक वन लाइनर टाइप का एग्जाम था वो अब खत्म हो गया है।
खत्म हो गया।
अब आपको एक होलिस्टिक अप्रोच अपनाना पड़ेगा, प्रीलिम्स और मेंस का एक साथ प्रिपरेशन करना पड़ेगा और जो कंसेप्चुअल चीज़ है उस पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा।
हम्म। चलिए। हम्म।
क्योंकि आजकल जो लास्ट दो साल सड़सठवीं और उनहत्तरवीं में कंसेप्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, फैक्चुअल क्वेश्चन कम आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो कॉन्सेप्ट अपने डेवलप करने के लिए आपको रोज न्यूज़पेपर पढ़ना पड़ेगा, स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड बुक पढ़ना पड़ेगा, ताकि जो कंफ्यूजन जब या कंफ्यूजन जो एग्जाम में आता है वो कंफ्यूजन खत्म हो सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
और प्रीलिम्स और मेंस का अलग अलग प्रिपरेशन करना मुख्यतः होगा, इसको साथ में ही एक साथ प्रिपेयर करना ही जरूरी है।
हम्म। एक साथ करना पड़ेगा ना।
जी सर।
<clears throat> Sir अ, सही चीज़ बताएं। देखिए अ, जो बदलता पैटर्न है वो एक तरह से कह सकते हैं सही भी है, है ना?
जी सर।
अ, सर मेंस के लिए क्या आपकी स्ट्रैटेजी रही सर?
सर मेंस के लिए सर मैं एक test series, offline test series join किया था यहाँ पटना में ही, और उस टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करने से पहले सर मेंस का जो सिलेबस है सर, उस सिलेबस सिलेबस वाइज हम मैं एक सेल्फ नोट्स प्रिपेयर कर, कर लिया था।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कि पहले आते थर्टी एट मार्क्स का क्वेश्चन आता था, उसमें चार सौ से छः सौ वर्ड में आप आंसर लिखना होता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो जितना भी टॉपिक है सिलेबस में, हर टॉपिक पर टॉपिक वाइज सर मैं खुद का चार पेज या पाँच पेज का नोट्स बना लेता था।
अच्छा, मतलब शॉर्ट नोट्स आप उसमें भी बना रहे हैं।
जी सर। जी सर, जी सर।
हम्म।
उसके बाद जब मॉक टेस्ट देने के बाद वो उस क्वेश्चन का जो आंसर की मिलता है, उस आंसर की में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रहता है।
हम्म।
उस इन्फो उस इन्फॉर्मेशन को यूटिलाइज करके जो मैं नोट्स बनाया था उसको अपडेट करता था, और एक दस बारह सेट का मॉक टेस्ट देने के बाद वो कॉन्फिडेंस आ जाता है कि पेपर वगैरह कंप्लीट हो जाएगा।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो मैं मेंस में भी मॉक टेस्ट का बहुत बड़ा रोल है अच्छा मार्क्स लाने के लिए।
लाने के लिए, हाँ। सर मेंस में जो बदलाव हुए हैं ये सर क्या लगता है कितने हद तक सही है?
मेंस का बदलाव सर को वो माइनर चेंज है, प्रीलिम्स में मेजर चेंज हुआ था। मेंस में मेंस का बदलाव हुआ कि आप कंपलसरी क्वेश्चन पूछना स्टार्ट कर दिया BPSC.
हम्म।
उसमें कि कुछ पहले था कि सारा लॉन्ग क्वेश्चन पूछता था, अब अब कुछ कुछ शॉर्ट क्वेश्चन पूछने लगा, तो उसके लिए वो मेजर चेंज नहीं है। उसको नॉर्मली जो जो पहले जैसा प्रिपरेशन होता था वैसा ही प्रिपरेशन करेंगे।
हम्म।
थोड़ा सा है कि जो शॉर्ट जो लॉन्ग क्वेश्चन था उसको शॉर्ट कर दिया, तो उसमें थोड़ा सा कम आंसर लिखना है।
लेकिन एक जो चेंजेस है सर मेंस में, ऑप्शनल को क्वालिफाइंग करके एसे को मेजर पेपर बना देना, और एसे के पेपर आप देखे ही होंगे, है ना? तो ये क्या मतलब क्या इसके लिए रणनीति क्या होना चाहिए अभ्यर्थियों का?
सर एसे और जीएस में ये अंतर होता है कि जीएस में आप पॉइंट वाइज आंसर लिख सकते हैं और फैक्ट फैक्ट वगैरह का ज़्यादा यूज कर सकते हैं।
हम्म। हाँ।
लेकिन एसे में क्या आप एक कंसेप्ट कंसेप्चुअल आपको क्लैरिटी होना चाहिए, आपको वो आपके थॉट प्रोसेस को चेक करने के लिए आप एसे का एग्जाम ले रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए बहुत बढ़िया चीज़ बता रहे हैं। एसे का जो पेपर आया है उसमें आपका थॉट प्रोसेस का चेकिंग है, है ना? तो आपका थॉट प्रोसेस जितना अच्छा रहेगा, जितना आप उसको डेवलप कीजिएगा, वो उतना फायदा करेगा, है ना?
क्योंकि फ्यूचर में ब्यूरोक्रेट बनना है तो ब्यूरोक्रेट को पॉलिसी मेकर भी कहते हैं।
हाँ।
तो पॉलिसी मेकर बनने के लिए आपका एक कंसेप्ट क्लियरिटी और थॉट क्लियरिटी होना बहुत जरूरी है। इसलिए ऐसे ऐसे का ऐसे पेपर का एडिशन एक है ना, बहुत अच्छा स्टेप लिया गया BPSC के द्वारा।
हम्म, हम्म, हम्म।
हालांकि यूपीएससी वगैरह में बहुत पहले से ऐसा था, लेकिन BPSC में नहीं था, तो ये बहुत अच्छा स्टेप है BPSC के द्वारा।
हम्म। हम्म। अच्छा अ, सर आप कोई टाइम टेबल फॉलो कर रहे थे क्या? मतलब प्रिपरेशन के दौरान कोई टाइम टेबल फॉलो कर रहे थे कि इस टाइम पे हमको ये फॉलो करना है, या फिर कुछ मतलब अ, एक दिन में कितने घंटे का आपका पढ़ाई हो जाता था?
सर वो ये कहना कि कितना घंटे, वो सर मैं घंटा नहीं गिनता था, मैं टारगेट बेस्ड अप्रोच रखता था कि हमको इस दिन इतना टॉपिक को कंप्लीट करना है।
अच्छा। अच्छा।
अगर आप 80% टू 90% भी कंप्लीट कर लेते हैं तो वो मोर देन सफिशियंट है, लेकिन वो उस टारगेट को कंसिस्टेंटली डेली करना होता है।
अच्छा। तो कितना डेली एक दिन में कितना घंटा पढ़ना चाहिए?
एवरेज अगर आप आपके पास एक साल का टाइम है तो आप एवरेज पाँच छः घंटा डेली भी पढ़ते हैं तो एग्जाम आसानी से निकल जाएगी। और एग्जाम के टाइम में थोड़ा सा बढ़ाना पड़ता है, थोड़ा जैसे प्रीलिम्स एग्जाम आया तो पाँच छः घंटे के बदले आठ आठ नौ घंटा कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
मेंस एग्जाम में भी वही कि लास्ट टाइम में आप तीन चार घंटा एक्सटेंड कर सकते हैं, लेकिन वही है कि डेली कंसिस्टेंटली पाँच छः एवरेज पाँच छः आवर आपको तो पढ़ना पड़ेगा ही।
पाँच छः घंटा पढ़ना पड़ेगा ना।
जी सर।
सही है। अ, सर आंसर राइटिंग को लेकर बहुत बड़ा कंफ्यूजन है बच्चों के बीच में कि मतलब वो आंसर राइटिंग कैसे, मतलब उसका रणनीति क्या होना चाहिए, कितने पेजेस लिखने चाहिए, अ, उसका फ्रेमिंग कैसे होना चाहिए। अ, सर इस पे मतलब आप आपका क्या रणनीति था इस पे, कैसे?
सर सर आंसर राइटिंग के लिए स्टार्ट करने से पहले आपको एक सिलेबस को पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा।
अच्छा, हाँ।
अगर सिलेबस कंप्लीट नहीं रहेगा तो वो उतना इन्फॉर्मेशन आपके पास नहीं रहेगा तो आप उसको आंसर में लिख नहीं सकते हैं।
हम्म, जी।
और नॉर्मली होता क्या है कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन क्वेश्चन एक क्वेश्चन को तीन चार पार्ट में डिवाइड किया रहता है तो स्टूडेंट क्या करता है, वो तीन चार पार्ट को एड्रेस नहीं कर पाता।
हम्म हम्म हम्म
तो क्वेश्चन को पढ़ के उस क्वेश्चन को समझना सबसे पहला काम होता है। अगर उसको समझ लिए तो तीन चार पार्ट में आप अपने आंसर को डिवाइड कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म,
पहले इंट्रोडक्शन दे सकते हैं, फिर आप बॉडी एक बॉडी दे दिए सही से, लास्ट में अगर आपसे वो वे फॉरवर्ड पूछा तो वे फॉरवर्ड दे के आप कंक्लूजन में ला सकते हैं।
जी। हाँ, वहाँ से कर सकते हैं ना, ये बढ़िया है सर। सर अ, मतलब बीच में एक हमको मतलब लग रहा है कि हम पूछे वो अ, सर घर नहीं गए थे ढाई साल से, ठीक है, रिजल्ट आया, फिर आप पेरेंट्स को बताए होंगे, है ना? तो फिर क्या रिएक्शन था उन लोगों का कि अरे एक तो मतलब एक तो है ना ढाई साल से मुलाकात हुई भी होगी तो आ, मतलब घंटों घंटे भर के लिए, क्योंकि आप पटना में लॉज वगैरह में कहीं पे रह रहे हैं तो वहाँ पे तो स्टे करना मुश्किल हो जाता होगा।
जी सर।
तो कैसा जब वो बताए होंगे कि रिजल्ट आ गया है, मतलब घर पे कितने देर बाद बताए थे आप?
रिजल्ट आने के जस्ट पाँच मिनट बाद फॉर्चुनेटली पापा मेरे छुट्टी में थे, तो मम्मी पापा साथ ही थे।
हैं। अच्छा अच्छा। है है है।
फोन तो फोन करके मम्मी को बताया, मम्मी तो इमोशनल बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर रोने लगी थी। पापा बहुत खुश थे। पापा बोले बेटा आज तुम मेरा मान सम्मान बहुत बढ़ा दिया है।
हम्म
तो बहुत वो लोग बहुत खुश थे।
हम्म हम्म
धीरे धीरे सब जगह पर अपने नानी घर में बताया, सब जगह बताया, तो वो लोग बहुत खुश थे।
हम्म हाँ, हम्म हम्म। देखिए अ, मतलब एक जो अभ्यर्थी होते हैं, है ना, अ, वो प्रिपरेशन के दौरान बहुत सारे कठिनाइयों का सामना करते हैं, है ना, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, कितने से, कितने लोग बहुत सारी चीज़ सेक्रीफाइस करते हैं, लेकिन अंततः जब सफलता मिलती है तो सबके लिए कितनी बड़ी खुशी की बात होती है, है ना। जैसे अभी ये बता रहे हैं कि इनके जो पिताजी हैं उन्होंने कहा कि आपने मेरा मान सम्मान बढ़ा दिया है ना।
तो ये मान सम्मान के लिए इन्होंने भी कितने सेक्रीफाइस किए और उन लोगों का भी कितना म-, मतलब सेक्रीफाइस वो लोग भी किए और कितना इनको मॉरल सपोर्ट दिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, है ना।
जी
अ, सर एक बात बताइए कि जैसे कितने लोग होते हैं ना कि रिजल्ट नहीं हुआ, है ना, सफलता का तो सब बात करता है, रिजल्ट नहीं हुआ, नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स जा रहे हैं, हो नहीं पा रहे हैं, तो सर उनके लिए क्या मतलब आप कहना चाहेंगे?
सर, किसी भी एग्जाम में सक्सेस और फेल्योर होता है, तो अगर सक्सेस इंसान को मिलता है तो वो चलो खुश हो खुश हो गए, लेकिन अगर कोई कोई इंसान फे, कभी फेल्योर का सामना करा तो ये नहीं समझना चाहिए कि वो कुछ नहीं जानता है।
हाँ। हम्म।
इंसान को अपने हर फेल्योर से एक लर्निंग एक्सपीरियंस लेना चाहिए कि हमसे क्या मिस्टेक हुआ।
रीजन क्योंकि है कि सर हम लोग सक्सेस का हमेशा बात करते हैं और वो वैसे लोग कुछ लोग वाकई में मेहनत भी करते हैं, लेकिन किसी कारणवश किसी वजह से उनका, अ, सफलता नहीं मिल पाता, रिजल्ट नहीं हो पाता है। तो सर उस संदर्भ में ना थोड़ा सा डिस्कशन करना चाहिए ना वो चीज़, मतलब उस पर कैसे उन लोग वहाँ से ओवरकम करें।
हम लोग जिस सोसाइटी में सर रहते हैं वहाँ सक्सेस को बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई किया जाता है।
जी।
अगर हमसे मेरा राय लिया जाएगा तो हम ऐसा बोलेंगे, अगर कोई फाइनल स्टेज तक पहुंच के अगर उसका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो उसमें कुछ कमी नहीं है, बस थोड़ा सा कभी कभी बैड लक और थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत डिफरेंस रहता है, इस कारण उसको सक्सेस नहीं मिल पाता।
करेक्ट, सही बोल रहे हो। हम्म। जी। हम्म। जी।
इसका ये मतलब नहीं है कि वो रियल लाइफ में फेल्योर इंसान है। अगर कोई इंसान फाइनल इंटरव्यू तक पहुंच रहा है तो उसके में वो क्वालिटी है, उसके में वो टैलेंट है, तब पहुंच रहा है।
अच्छा, जी। जी। जी।
अगर इंसान को लगे कि कहीं सक्सेस नहीं मिल रहा है तो इंसान अपना करियर को स्विच करके कहीं और भी ट्राई अपनी कोशिश करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हर हर इंसान को अपने लाइफ में plan A, plan B, plan C तीनों रखना चाहिए, ताकि अगर प्लान ए सक्सेस नहीं हो पाए तो प्लान बी को प्लान बी की तरफ देखा जाए, प्लान बी सक्सेस नहीं हो पाए तो प्लान सी की तरफ देखा जाए, ताकि फाइनली इंसान अनसक्सेसफुल ना रहे।
अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म। करेक्ट सर। अ, सर एक तैयारी के दौरान एक लंबा सफ़र होता है, ठीक है, आपका तो मेहनत है, आपका तो इतना आप सेक्रीफाइस किए हैं, फर्स्ट अटेम्प्ट में आप BPSC क्रैक किए, बहुत बड़ी बात है। अ, सर ये जो ड्यूरेशन था इसमें मतलब किस तरीके का परेशानी कहें या कठिनाई कहें तो आप मतलब इसका सामना करना पड़ा, ऐसा कुछ क्या वाकया हुआ क्या कुछ?
हाँ, एक एक दो बार ऐसा वाकया हुआ था यूपीएससी के प्रीलिम्स के टाइम में, अगर प्रीलिम्स नहीं तो बहुत लो फील करते थे।
अच्छा, हाँ।
उस टाइम में मेरे पापा का बहुत बड़ा सपोर्ट रहा। मेरे सक्सेस में फिफ्टी परसेंट सपोर्ट तो रोल तो मेरे पापा जी का ही है।
अच्छा, अच्छा।
उनका मोरल सपोर्ट जो है वो उसको मैं अपने सक्सेस का फिफ्टी परसेंट देता हूँ।
हम्म।
मेरा मेहनत सिर्फ पचास परसेंट ही है।
हाँ।
उनका मोरल सपोर्ट कि आप हमेशा मेहनत करते रहो, आपको सफलता एक दिन जरूर मिलेगी।
हम्म।
वही मुझे आज इस मुकाम पे पहुंचाया। और मेरे साथ हमेशा मेरे बड़े भैया रहे हैं, उनका भी एक पेरेंट्स के तरह गाइड करना, वो मेरे लिए, मैं खुशकिस्मत हूँ कि मेरे साथ मेरे बड़े भैया रहे हैं और मुझे मेरे मम्मी और पापा ऐसा इंसान मिले जो कि हमेशा मुझे मोरल सपोर्ट देते रहे, कभी किसी भी सिचुएशन में हमको लो फील करने के लिए नहीं दी थी।
हम्म। चलिए, बहुत बड़ी बात है। हम्म। हम्म।
बहुत बड़ी बात है सर ये मतलब फैमिली का सपोर्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तब तो मतलब जैसा सुन के लग रहा है कि आपका जो कठिनाई आया होगा, अगर कुछ ऐसा इंडिविजुअल कठिनाई भी होगा तो उससे ओवरकम करने में मतलब सेकंड भी नहीं लगा होगा, इस तरीके से सब फैमिली सपोर्ट रहा है आपका।
जी सर। जी सर।
अ, सर एग्ज़ाम के दौरान एक बहुत ही बड़ा प्रेशर होता है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ होती है, एग्ज़ाम का प्रेशर, मेंटल स्ट्रेस जिसके हम लोग को उसका भी बात करना चाहिए।
जी सर।
तो सर ये सब चीज़ से जो अभ्यर्थी है कैसे ओवरकम करें?
सर मेंटल स्ट्रेस सबसे बड़ा प्रॉब्लम आजकल चल रहा है एग्जाम के टाइम में।
हाँ। जी।
तो मेंटल स्ट्रेस को टैकल करने के लिए हमको कि मैं कि हर स...
बहुत सारा चीज़ होता है सर मेंटल स्ट्रेस में, जैसे कि बाहर आस पड़ोस के लोग भी ताने मारने लग जाते हैं, है ना। बहुत सारे लोग बहुत कुछ बोलते हैं कि भाई अब तो कर लो, कुछ और कर लो, है ना, कहाँ लगे हो। तो ये सब ना एकदम these are example of mental stress, ये मेंटल स्ट्रेस ये सब देते हैं ये सारी चीज़ें। तो इससे कैसे लोग अ, मतलब अवॉइड करें ये सबको? आप, आपको भी शायद हुआ होगा।
मेरा जी सर, ऐसा हुआ है, मेरे साथ भी हुआ है।
हाँ।
मेरा मानना यह है कि अगर कोई निगेटिव इंसान आपके आसपास हो तो आप उसको इग्नोर करना सीखिए।
हम्म।
लाइफ में कम आदमी है जो आपके सक्सेस को देखना चाहते हैं, ज़्यादा आदमी आपके फेलियर को देखना चाहते हैं।
<laughs> सही है।
ये हार्श रियलिटी है हमारी सोसाइटी का।
है।
तो उसको इग्नोर करके अगर आपका फैमिली आपको सपोर्ट कर रहा है तो आप उसके बारे में सोचिए।
हम्म।
जब भी लो फील कर रहे हैं, जब भी आपको ऐसा लग रहा है कि क्या होगा नहीं होगा मेरे साथ मेरे साथ, तो अपने फैमिली से बात कीजिए, अपने अपने भाई से, अपने बहन से, कोई ऐसा अगर आपका कोई दोस्त है जो आपको समझता है तो आप उनसे बात कीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो लोग आपको हमेशा पॉजिटिव गाइडेंस देंगे, तो आपको वो मेंटल स्ट्रेस जो भी है सब खत्म अपने आप खत्म हो जाएगा।
हम्म। वही ये मेंटल स्ट्रेस की वजह से लोग गिव अप भी कर देते हैं कितने लोग।
मैं मैं कहना चाहूँ कि अगर किन्हीं का गोल यूपीएससी या BPSC है तो ये एक हंड्रेड मीटर रेस नहीं है, ये एक मैराथन टाइप का एग्जाम है।
हम्म।
तो थोड़ा समय लगता है, लेकिन आप कंटिन्यूअस अगर डेडिकेशन से मेहनत करते हैं तो आपको सफलता जरूर मिलेगी।
देखिए बहुत बढ़िया सर बात बताए हैं कि ये यूपीएससी BPSC जो है एक मैराथन टाइप का एग्जाम है, है ना। तो आप ये आप अगर चाहेंगे रातों रात सक्सेस हो जाए तो नहीं हो पाएगा, आपको इसके लिए धैर्य रखना पड़ेगा, है ना, पेशेंस रखना बहुत जरूरी है और निगेटिविटी से दूर रहना पड़ेगा, है ना।
जी सर, पेशेंस रखना बहुत जरूरी पड़ेगा, दूर रहना चाहिए।
और सर ये चीज़ के अलावा जो एग्ज़ाम प्रेशर होता है, जैसे एग्ज़ाम हॉल के अंदर प्रीलिम्स में ले लीजिए, मेंस में ले लीजिए, तो आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ था क्या कि एग्जाम हॉल में बैठ रहे कितने पसीने देखते पसीने छूटने लगता है, फैन है ऊपर फिर भी पसीना छूटने लगता है, ऐसा हुआ था आपके साथ भी क्या सर?
इस, इ, मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ क्योंकि सर मैंने बहुत ज़्यादा मॉक टेस्ट दिया था।
हाँ, अच्छा।
अगर आप बहुत सारा मॉक टेस्ट देते हैं तो आपको एग्जाम हॉल में भी यही फील होगा कि हम मॉक टेस्ट दे रहे हैं।
अच्छा।
इसीलिए मॉक टेस्ट बहुत ज़रूरी है कोई किसी जी सर, उसमें आप अगर मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो उसमें आप एक टाइम फ्रेम में मॉक टेस्ट बनाते हैं तो आपको लगने लगता है कि चलो हाँ, एक तो रियल एग्जाम में भी वो प्रेशर फील नहीं होगा आपको।
प्रीलिम्स मेंस दोनों के लिए। अच्छा। हम्म। हम्म।
ऐसा लगा कि हम कोई मॉक टेस्ट ही कहीं दे किसी कोचिंग में बैठ के दे रहे हैं।
जी।
अगर आप प्रेशर फील नहीं करें तो आपका परफॉर्मेंस ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाता है।
चलिए बहुत अच्छी बात बताए सर का जो अभी समझ में आ रहा है, सुन के आ रहा है ना, मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में ये तो BPSC फोड़े हैं, मतलब इसमें एक लाइन मतलब बड़ा जबरदस्त बनता है कि।
जो सफल होते हैं ना वो मतलब अलग कोई चीज़ नहीं करते हैं, ठीक है, वो चीज़ों को अलग तरीके से करते हैं, है ना सर?
जी सर।
चीज़ों को अलग तरीके से करते हैं, कोई अलग चीज़ नहीं करते, वो एक्सेप्शन नहीं होते, बस चीज़ों को अलग तरीके से करते हैं। जैसे सर का अपना शेड्यूल था, अपना रूटीन था, इनका अपना जो सेक्रीफाइस किए, सारी चीज़ें, फैमिली से दूर रहे, है ना, कुछ दिन का संघर्ष था, तो कह सकते हैं कि चीज़ों को ना अलग तरीके से करते हैं, ये रहा है। आ, सर जो मॉक इंटरव्यू होता है, ठीक है, मॉक इंटरव्यू में जैसे हम मिले भी थे, आप मॉक इंटरव्यू आए थे देने के लिए यहाँ उत्कर्ष में।
जी सर।
आ, सर तो ये मॉक इंटरव्यू जो आप करते हैं और जो रियल में जाते हैं, मतलब पहले मॉक इंटरव्यू में आ रहे हैं फिर वहाँ आप देने जा रहे हैं, तो मतलब कैसे दोनों क्या इंटरलिंक है, कुछ हेल्प मिल पाता है क्या?
बहुत हेल्प मिलता है सर। जैसे मॉक इंटरव्यू देने से पहले आप एक नॉर्मल इंसान रहते हैं।
अच्छा।
जैसे आप इंटरव्यू के लिए कॉल है, आप मॉक इंटरव्यू दे रहे हैं तो वो इंटरव्यू पैनलिस्ट का जो भी सजेशन मिलता है उसको आप आप में ला के आप अपने पर्सनैलिटी को चेंज कर सकते हैं, ताकि जो एक ब्यूरोक्रेट में पर्सनैलिटी चाहिए वो पर्सनैलिटी लेके आप अगर रियल इंटरव्यू में जाते हैं तो आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे।
अच्छा। हाँ। हाँ। चलिए बहुत अच्छा बात है। आ, सर तो ये आ, आपका क्या BPSC जो आ, यहाँ पे उत्कर्ष का मॉक इंटरव्यू दिए थे, यहाँ से कुछ फ़ायदा मिला था वहाँ पे?
जी सर, बीपी यहाँ के मॉक इंटरव्यू से बहुत फ़ायदा मिला था।
हाँ।
अभी उत्कर्ष के जो मॉक इंटरव्यू के पैनलिस्ट थे बहुत ही कॉर्डियल थे।
अच्छा।
वो जो फीड
कुछ ऐसा वाकया सर अंदर का जो फिर वहाँ पे आपको हेल्प किया हो?
जी सर, जी सर, जैसे जैसे कुछ कुछ क्वेश्चन पूछे थे मुझे मुझे एक पैनलिस्ट पूछे थे, तो मैं वो क्वेश्चन को बीच में बताने में थोड़ा फंस रहा था, तो जो चेयरमैन सर थे वो खुद आंसर बता दिया हमको।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ, वो एक्स BPSC बोर्ड के मेंबर वो।
हाँ जी सर, वो चेयरमैन सर खुद से आंसर बता दिए हमको।
हाँ। हाँ।
फिर मैं अपने ड्रेस ड्रेस वगैरह को लेके भी बहुत कंफ्यूज था कि टाई पहन के जाना है नहीं तो जितनी भी छोटी छोटी बात थी मैं सारा बात यहाँ के पैनल सर से पूछ लिया था और उन्होंने अच्छे तरीके से बता दिया कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है ताकि आपका मार्क्स इंक्रीज हो जाए।
सेट हो गया होगा माइंड। हम्म। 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 हाँ।
तो I hope हमको इंटरव्यू में अच्छे, मैं इंटरव्यू बहुत अच्छा गया था, पंद्रह मिनट अच्छा था।
हाँ, हाँ।
I hope हमको मार्क्स अच्छे आए होंगे।
आयोग में।
अभी तो मार्क्स रिवील नहीं हुआ है।
हाँ, वो तो अब मार्कशीट आ जाएगा। सर अगर हम आ, बात करना जाए तो सर बहुत लंबा हम लोग का कन्वर्सेशन जाएगा, मतलब इतना चीज़ है बात करने का, बात कमेगा नहीं।
जी सर।
तो आ, सर हम ये मतलब एक पूछना चाहेंगे कि जो अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं, जो आगामी एग्जाम आने वाले हैं, 69 का मेंस है या 70 प्रीलिम्स है, सर उस अभ्यर्थियों के लिए आप क्या सजेशन और एक कहते हैं ना क्या गाइड करना चाहेंगे उनके तैयारी के लिए, उनके बुक्स के लिए, उनका क्या स्ट्रैटेजी होना चाहिए, क्या वो टाइम टेबल कुछ फॉलो करें? तो सर अगर ये थोड़ा सा हम जानना चाहें तो प्लीज़ अभ्यर्थियों को बताएं सर, ये बहुत फ़ायदेमंद होगा उन लोगों को।
जी सर, सिक्सटी नाइन सिक्सटी नाइन्थ का अगर बात करें तो उसका प्रीलिम्स एग्जाम अभी हो गया, कुछ दिन में रिजल्ट आएगी, उसका मेंस एग्जाम होने वाला।
जी जी। हम्म।
अगर जिन अभ्यर्थियों को लग रहा है कि उनका प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा तो उनको अभी मेंस पर फुली फोकस रहना चाहिए।
हम्म। जी।
उनको मॉक मॉक टेस्ट लगाना चाहिए, अपना सेल्फ मेड नोट्स बनाना चाहिए और उस नोट्स को बार बार रिवीजन करना चाहिए।
अच्छा।
ऐसे वगैरह आजकल नया पैटर्न आया तो ऐसे का बार लिख के प्रैक्टिस करना चाहिए। अगर मॉक टेस्ट में कम मार्क्स आया तो भी पूरा हतोत्साहित नहीं होना है कि हमको कम मार्क्स आ गया, क्योंकि मॉक टेस्ट में मेनली टीचर लोग कम मार्क्स ही देते हैं ताकि आप में और इम्प्रूवमेंट आए।
हाँ, और इम्प्रूवमेंट हो, हाँ जी।
हाँ, तो तो इससे आप इससे आपका होगा कि मेंस का प्रिपरेशन सही हो जाएगा।
हम्म।
और ट्राई कर ये ट्राई करना चाहिए कि जो जितना भी क्वेश्चन आए ना फुल पेपर को अटेम्प्ट किया जाए। अगर आप एक भी क्वेश्चन को छूटता है तो वो आपका सिलेक्शन के सिलेक्शन के प्रोबेबिलिटी को कम करते जाता है। और बात सत्तरवीं प्रीलिम्स का बात करें तो जो हालांकि आजकल जो पैटर्न आया है उसमें तो हम पहले ही बता चुके हैं कि एक होलिस्टिक प्रिपरेशन जरूरी है।
जी। हाँ। हाँ।
न्यूज़पेपर करंट अफेयर्स के लिए न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत ही कंपलसरी हो गया।
हाँ।
स्टैंडर्ड बुक्स को बार बार पढ़िए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखिए, मॉक टेस्ट लगाइए, ताकि आपको रियल एग्जाम में कंफर्टेबली आप क्लियर कर पाएँ।
जी। हाँ। आ, सर हाँ वही बुक लिस्ट सर क्या होना चाहिए अभ्यर्थियों के लिए?
सर बुक लिस्ट को अगर माने तो हम रिसोर्स को मिनी, जितना मिनिमाइज करके रखिए उतना सही है।
अच्छा।
हर सब्जेक्ट का एक स्टैंडर्ड बुक को फॉलो करना, जैसे पॉलिटी के लिए हम पहले ही बता चुके लक्ष्मीकांत बुक सबसे बेस्ट है।
हम्म।
हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम बुक को पढ़, पढ़ना चाहिए।
हम्म।
और इकोनॉमिक्स के लिए मृणाल सर का नोट्स बेस्ट है।
हम्म।
उस नोट्स को अगर आपको कोई पढ़ा होता तो सिक्सटी नाइन्थ में उसको रियली बहुत हेल्प मिला मिला होता।
हम्म।
और इन्वायरमेंट को अगर पढ़ना है तो शंकर आई का बुक्स बुक है, उसको कंसिडर कर सकते हैं अगर कोई न्यू एस्पिरेंट है तो।
हम्म।
और करंट अफेयर्स के डेली न्यूज़पेपर तो पढ़ना बहुत कंपलसरी है।
वो तो है सर। आ, ये लास्ट में सर आप जो अभ्यर्थी हैं जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए कोई संदेश आप देना चाहें सर?
तो मेरा संदेश यही है कि मेहनत करते रहिए, एक समय कुछ समय बाद सफलता जरूर आपको मिलेगी।
है।
बस घबरा घबराइए नहीं, बस पेशेंस रख के मेहनत करते रहिए।
सर बहुत अच्छा लगा सर आपसे बात करके। आप बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण टॉपिक पे अच्छा व्याख्या दिए सर, अच्छा अच्छे तरीके से समझाए। आ, मुझे उम्मीद है कि सर इससे अभ्यर्थियों को बहुत लाभ मिलेगा। और सर बहुत बहुत thank you so much sir, thank you कि आपने सर आ, हमारे लिए बहुत टाइम निकाला।
Thank you sir.
Thank you sir. हाँ।